अच्छी खबर से जी हां मैंने आपको दो दिन पहले बताया था कि मेरी बिल्डिंग में 8 फ्लोर पर कॉविड 19 पॉज़िटिफ केस आया था मैं बहुत परिशान हो गया था स्पेशली अपनी फैमिली को लेके तो कल रात में उनका दूसरा टेस्ट हुआ था और वो नेगेटिफ निकला है जी हां अल्ला का शुकर है आप सभी लोग ने जो सपोर्ट किया मुझे उनके घरवालों ने हम सब ने मिलके जो दुआएं की वो काम आगया दोस्तो अब आग तो आप लेंगे तो 60,000 लोगों ने वोट डाला उसमें से 54% लोग बोलते है नहीं नहीं भाई ज़रूरत नहीं है और उसके बाद 44% या 45% लोग बोलते हाँ हाँ क्यों नहीं मतलब बहुत कड़ा competition हुआ है आप लोगों के बीच में यापर और आज मनें Realme X50 M पर एक तो एक के बीच में होगा गर्मा-गरम आज तो अंगार वाली टेक्नियू दोस्तों लाइक करना और फड़ावट ऋ से आज की रेक्नियूज शरू करते हैं तो ब इनिया से इंडिया में दोस्तों यह वाई्रस जबसे घुसा है न तब से यह रुकने का नاحम ही नहीं नहीं 16,000 से ज़्यादा cases हो गए और 6500 से ज़्यादा लोगों की जाने जा चुकिए अब दोस्तों वैसे specially महाराष्ट मुमें में तो कुछ ज़्यादा ही हो रहा है और अब इंडिया में दोस्तों government जो वो एक ऐसा wrist band यहाँ पर develop कर रही है जो की BECI एक government owned company यह वो design करेंगी और एक startup company होगी जो उसको हजारों की तादात में manufacture करेगी अब आप सोच रहे है इस wrist band का वाईरस से क्या लेने देना यह वाईरस कैसे रुकेगा हाला कि यह जो wrist band है यह Hong Kong में तो अलड़ी लोग इसका इसका इस्तेमाल कर रहे है अब इंडिया में क्य होगा दोस्तों कि यह जो wrist band होगा यह special होगा इस पे बहुत सारे features होगे जी यह उन लोगों के हाथ में पहनाया जाएगा जो quarantined है specially यही लोग होते जिन पर नेगरानी रखी जाती है और चाहे वो घर में हो या hospital में हो उनकी हाथ में यह पहनाया जाएगा जिससे उनकी body temperature को अच्छे से नाप सकते जिया और अगर वो ऐसे जोन से बाहर निकलते जहांसे उनको नहीं निकलना चाहिए तो सीधा public health officials जो है उनको notification चला जाएगा वैसे उनकी safety के लोग उसमे एमर्जेंसी बटन भी होगा जिससे अगर उनको कुछ help चाहिए तो वह आप उनकी मदद की जाएगी तो पूरी तर comment यहाँ पर step ले रही है दोस्तो पूरे world के अंदना सबसे strictest lockdown इंडिया में लगा है यह बात आपको यहाँ पर ध्यान रखना है देखते दोस्तों यह कितना जल्दी बनता है और कितना जल्दी से काम लिया जाएगा यह थोड़े दिनों में ही पता चलेगा तो यहाँ पर चुछ इंचे जो भी लेटर अगर आप रोपते और आपके दिमाग में उससे जो भी नाम आता है आप वो कमेंट करके बता हिये हम ने सोचा हम भी खेल लेते हैं हम यहाँ पर प्ले करते हैं देखते हैं किया लेटर रहता है और हम क्या सोचते हैं उसके बार ले F F2 देखा बोला ने जान पूछ के करते हैं तो फैनली दोस्तो iqoo Neo 3 5G चाइना के अंदर आज लॉंच हो चुका है और यह Officially World का सबसे cheapest Snapdragon 865 वाल आपको phone मिलता है इसमें चार अलग-अलग variant से Base variant 6, 128 जो कुछ मैं convert करके बता रहा हूँ 28, 29,000 का आपको मिलता है बतलब under 30,000 आ चुका है और उसके बाद 8, 128 जो कुछ 31, 32,000 का है उसके बाद 12, 128 आपको मिलता है जो कुछ 33, 34,000 का है और एक 8, 256 जो सब से higher है वो 35, 36,000 का है अब specs की बात करें तो आपको इसमें 6.57 इंच की Full HD Plus की IPS डिस्पे मिलती है जिहां कोई AMOLED डिस्पे नहीं है लेकिन 144 Hz आपको refresh rate मिलता है जो काफी अच्छी बात है उसके अलावा side mounted fingerprint scanner है Snapdragon 865 पे पीछे triple camera है 48MP primary Sony IMX582 वाला sensor है 8 का ultra wide है 2 का depth या macro आपको मिलता है उसके अलावा 16 की selfie है 4.5 अच्छी बेटरियर 44 Watt की आपको fast charging का support है और UFS 3.1 के storage का support भी है जो अच्छी बात है और LPDDR 5 नहीं होगा RAM इसमे LPDDR 4X होगा क्योंकि उन्होंने कहीं पर भी जिकर नहीं किया remaining specs एकदम standard है लेकिन फिर भी दोस्तो price मुझे लगता है ठीक है क्योंकि processor बहुत ज़्यादा powerful है इसके बारे में दोस्तों आपका क्या खायल है कैसी लगी आपको ICO New 3 की price ये phone इंडिया में बहुत ही जल्दी आने वाला है वो भी under 30,000 ही होगा मैं बहुत ही excited हूँ क्या आप excited है? कमेंट करके बता सकते है Mount Everest पर 5G ये चाइना वाले ना कमाल करते हैं दोस्तों आपने सही सुना Mount Everest पर 5G connectivity मिलने वाली है वैसे मैं तो जाने की planning ही कर रहा हूँ आप जा रहा हो तो बता ना यहाँ पर China Mobile और Huawei ने मिलके दोस्तों Mount Everest वर्ड का सबसे उचा mountain जो है उस पर दो अलगले cams की ओपर तीन 5G base station लगा दिये जहाँ पर वहाँ पर अगर लोग जाते तो उनको 5G connectivity मिलेगी उसको काम करने के लिए मतलब यह लोग भी तो यार कमाल करते हैं मतलब धमाल हो गया वैसे इसके बारे में क्या खाल है Mount Everest पर 5G क्या आप जाने वाल है और क्या स्पीड आती है वो टेस्ट करके मुझे जबर से बता है तो यहाँ दोस्तों Call of Duty Mobile की तरफ से एक अच्छी खबर निकल कर आ रही है Call of Duty Mobile का जो नया अपडेट आएगा उसमें आप सभी लोगों को एक नया मैप मिलेगा वो है Rushed Map जिहां यह एक बहुत ही बढ़िया मैप है जो Call of Duty Modern Warfare में था यह आपको मिलेगा यह एकदम से रेकिस्तान जैसा टाइप थोड़ा इलाका है उसमें Oil Refinery और Pipes वगरा होते वगरा वगरा Anyways यह I think बहुत सारे लोग अपने Mobile के अंदर इसका इसनेवाल कर रही है पहले से जो Beta में टेस्ट करते मैं specially उनकी बात कर रहा है लेकिन Stably यह सब को बहुत ही जल्दी मिल जाएगा जो बहुत ही इंट्रेस्टिंग मैप है तो क्या आप तयार ही दोस्तों इस धूल मिट्टी वाले मैप का आप मुझे कमेंट करके बदा सकते हैं तो क्या आप दोस्तों Realme की तरफ से यह फोन से जो इंडिया में अभी आपको मिल रहा है कुछ आराउंड अठारा सोर पी कास पास उसका हाईयर विन रिल्मी बर्ट्स वायरलेस प्रो वो यहाँ पर टाइवान के NCC पर लिष्ट हो गया है पुरे फोटो अगरा सब कुछ निकल कर आ चुके ताइवान का NCC होता है यूएस का FCC होता है इंडिया का BIS होता है सिंगापूर का होता है आयम डिये थाइलेंड का होता है NBTC रशेगा होता है EEC देखिए मुझे सब कुछ पता है एनिवेस फोटो देखे तो एकदम सेम है आपको कुछ ज्यादा खास परक नहीं मिल रहा है RealmeBirds Wireless जैसा ही लग रहा है बस यहांपर आपको Type-C port मेलेगा जो देखिए अच्छा लग रहा है क्योंकि RealmeBirds Wireless वायरलेस पोर्ट था और साथ में आपको शायद वह एक क्लिप भी देगा जो उस वाले पोर्ट का ढ़ाक सकते हैं पता ने उसको क्या बोलते हैं तो उसका अब यहां पर होल यहां पर आपको दिखाई दे रहा और इसमें इस बार बता जारेकर आपको बैटर आडियो क्वालिटी मिली की और ब्लूटूथ करेंज आपको अच्छा मिलेगा तो यह सारी चीज़ें यहां पर निकल कराईए Realme Buds Wireless Pro की क्या लगता दोस्तों क्या प्राइस पर यह इंडिया में आ सकता है वैसे बहुत ही जल्दी आएगा वो आप गेस करके कमेंड में बता सकते हैं तो यहां पर दोस्तों आज की सबसे बड़ी और गर्मा गरम कवर की बात करें वो आ रही है Redmi की तरफ से यहां पर दोस्तों Redmi की नए फोन की बहुत सारे लीक्स और रूमर्स काफी दिनों से यहां वाग घूम रही थी अब दोस्तों अच्छानक से Redmi का एक नया फोन चाइना के टैना सर्टिविकेशन पर यहां पर लिश्ट हो गया सारे स्पेक्स यहां पर दोस्तों बाहर निकल कर आ गई अब यह जो फोन प्राइस होगी वह работ मिलेगा MediaTek का Helio G85 वाला processor जो G80 है ये उसका overclocked version होगा इसा बताया जा रहा है जो अभी तक officially MediaTek ने announce नहीं किया है 6.53 इंच की full HD plus की आपको उसमें display मिलेगी ओविसली एक IPS display होगी लेट में लेगेंगे सिंगल पंच वल आपको display मिल रहा है पीछी quad camera है 48MP का उसके बाद 8MP ultra wide दो दो करके और है और 13MP के selfie और 520mm आपको बैटरी मिलेगी तो design wise तो Redmi Note 9 series जैसा ही लग रहा है लेगिन ये दोस्तों कुछ इस तरह की का phone list हुआ Redmi 10X के नाम से जो चाइना के अंदर launch होगा पता नहीं इंडिया में किस नाम से आएगा रूमर है कि ये इंडिया में Redmi Note 9 बनके आ सकता है क्या शाओमी ने globally Redmi Note 9 को tease करना शुरू कर दिया है Twitter पर तो आप मुझे दोस्तों comment करके बताईए आज का poll इसी से रिगारेंगे कि Redmi Note 9 क के बारे में आपका क्या है क्या प्राइस आप expect करते हैं अगर वो इंडिया में launch होता है Helio G85 के साथ में यहां पर poll रखता हूँ आप मुझे जरू से बूट डालके बता सकते हैं क्या को बना है कि दोस्तों वर्ल्ड के अंदर बताया जारे कि 2020 की एंटक लगबग से आट ब जिलीएं से ज्यादा ऐसे डिवाइसे होंगे जो internet से connected होगे जी हां तो आज की नहीं पीट करने को आपको आज की नेगनी पसनाइगी एगिगए अगर आपका पसना आप ज़गों से इस वीडियो को आट करिए नीचे वाला वीडियो ज़्रूर से जागे देखना अगर आ तो subscribe करें ना मिलते हैं आप साट लिए वड़ों में ने वड़ों के साथ, तेले रवी ग्रेट डे, always keep smiling.